हेलोनवसकाइब दोस्तुनों सब्सक्रistçi रहा ही मेरे चैनल BTEKमॉपर दोस्तों जो आज आज आपके लिए वीडियो लाए हूँ वो है turning वो हिंप स्मार्टफोन के बारे में तो दोस्तों जो से दो DAMN आमे काफ़ इच्छे स्मार्टफॉन थे और स्पेस्टिफिकेशन बाइस भी काफी आप हैक णिस अदेते थे अच्छे प्राइस पॉंट पर लेकिन फिर भी दोस्तों उन्हें कुछ फिल्यज का सामना करना पड़ा तो उन्हें के वारे मैं अजुड बात करने वाले हैं तो दोस्तों जो Sonny basically कैसी कमपनी है जो की कैमराज डिस्प्लेज और टीवी या फिर आप कोई भी electronics item ले सकते हैं दोस्तों basically जो sony है वो अपनी electronics device के लिए सबस्छी जाना जाता है लेकिन दोस्तों जो smartphone में भी कि फिसे कम नहीं था ऐसा नहीं था कि जो स्पैसिफिकेशिन या फिर जो उनकी चीजे थी वह अची नहीं थी चीजे अची थी इन्योविशन भी ती लेकिन दोस्तों सरफे बड़ी प्राइश पॉइंट पर आता थे कि तो प्राइस पॉइंट थी वो उनकी सॉसरे बड़ी कमीन देखने मिली दोस्टों ऐसा नहीं था कि शूरू में जो प्राइस लेवल क्योंकि दोस्तों यूजो शुरू में जो स्मार्फॉन से ँर का फॉल कॉछ यहाईट डाइप थे लेकिन यह online market में यह से की शायومी ने समाट में टं कर दे दी स्माट समय को सस्माट पॉन जो सामेड मुगरा मुंपनि में काफी लोसी उने लगें जो उनके ढंड पते है दीुसरा से बड़ा बात आपके react कि में जैसे की Xiaomi अपने स्मार्टपोन इतने एंची रिलिस करती थी जैसे की day रिलिस करती थी स्मार्टपन बगिए अपने fix ChopRती थी लेकिन दूस्तों जो Sony जेसी Company थी भो थोड़ा सा डिले करती थी स्मार्टफ़ों को तो इस कारणड भी एक साथ से बड़ा नुकसान देखने को मिला तो अगर Sony स्मार्टफ़ों की खासिट की बात करे को तो उसकी खासिट कैमरा हमेशा ही रही है क्योंकि दोस्तों Sony cameras के लिए जानी जाती maximum और display भी काफ़ी अच्छी थी दोस्तों बात यह आई कि जो company थी उसका जो आपको updates गया रहा देने की जैसे की software updates उसमें थोड़ी सी challenges सामने देखने को मिली Sony smartphones की company को क्योंकि दोस्तों जो customers थे उनको तो software updates काफ़ी important रहता है ले देखने को मिला और जो company से shift होगे जो believe था company के ओपर Sony smartphone की company के ओपर उससे customer shift होगे दूसरी smartphone companies जैसे Xiaomi जैसे की शाओमी जैसे companies को मले शाओमी अपना जो software update टाइम पर नहीं देता लेकिन दोस्तों फिर भी जो smartphone है शाओमी जैसे तो उनका price काफिल हो था तो इस कारण चल गया लोगों को की Xiaomi best smartphone है इस कारण भी आपको Sony smartphone कहीं ने कहीं problem में आता हुआ नजर आया दोस्तों हाली में आप काजा रहे की smartphone है Xiaomi का जो की Xperia बनने तो दोस्तों जो Sony का Xperia बनने उसकी जैसे मलब की चीज़े अगर अच्छी होगी जैसे की processing processor उसके बाद आपको रेम और बैटरी लाइफ और जो चीज़े वाकी important रहते ही जैसे की sensors गेरा अगर अच्छे से मिल जाए और प्राइस भी अच्छा रखे तो भले ही मलब की अच्छी डेट में Sony कहीं पर ने दिख लिए तो कहीं ना कहीं chances बन सकता है Sony smartphone company को बापिस आने का दोस्तों Sony smartphone company कभी भी turn back कर सकती है क्योंकि जो Sony का market ऐसा नहीं कि smartphone के ओपर dependent है Sony का smartphone एक अलग चीज थी क्योंकि दोस दोस्तों उसका सबसे बड़ा basic चीज आपको electronics देखने को मिलेगा जैसे की cameras में भी आपको देखने को मिलेगा और दोस्तों जो वहां से margin वह उठा सकती है तो उस margin को उन्हें smartphone में लगा सकती है easily तो दोस्तों अगर वही margin वह smartphone में लगा ले तो कहीं ना कहीं chances है कि वह smartphone अब दोस्तों सबसे major बात यहीं आती है कि जो price and release date क्या रहेगी और क्या अच्छे से कर पाएगा sony smartphone तो दोस्तों जो sony smartphone ने उसके भले ही मलब की आज की date में जैसे की customer belief काफी कम है लेकिन फिल्ट भी जो sony smartphone है अपने हमें काफी अच्छे smartphone लाता है अगर price अच्छा रख है तो smartphone बिख जाएगा तो दोस्तों इस वीडियों फिला ली तरहीं आद देख तेरे में चैनल भी टेक मैं आप लिए सी वीडियो सब दिन लाते रहूंगे तक लिए हिंज भारत दोस्तों